Welcome back students. Students, हम साइंस में चैप्टर नाइन की स्टडी कर रहे थे, जिसमें हमने यहाँ पर एंड किया था। अब हम नेक्स्ट टॉपिक से कंटिन्यू करेंगे। So the next topic is taking proper rest. Our body works like a machine, so it needs proper rest when tired. हमारी, हमारा जो शरीर है वो एक मशीन के जैसे काम करता है, इसलिए इसे जब यह थक जाता है तो इसे आराम की आवश्यकता होती है। Taking proper rest and sleep make our body and mind feel fresh. सही आराम लेना और सोना हमारे शरीर को और हमारे मस्तिष्क को तरोताज़ा महसूस कराता है। It also helps in gaining energy which was lost while during work, doing work. यह एनर्जी को, ऊर्जा को भी बढ़ाता है जो जो काम करने में खत्म हो जाती है। We must sleep for eight hours a day. हमें एक दिन में आठ घंटे सोना चाहिए। Care of sense organs. Sense organs are very essential to keep them healthy and make them work longer. We should take proper care of them. Sense organs बहुत ही आवश्यक हैं और बहुत महत्वपूर्ण हैं। इन्हें स्वस्थ रखने के लिए और इन्हें लंबे समय तक आ, काम करने के लिए हमें इनकी अच्छे से देखभाल करने की करनी चाहिए। Eyes eyes should be washed with fresh water two to three times a day. Eyes को, आँखों को दिन में दो से तीन बार ताजे पानी से धोना चाहिए। Eyes should never be rubbed. If something enters in your eyes, clean your eyes with water. Eyes को कभी भी रगड़ना नहीं चाहिए और जब कोई भी चीज़ आपकी आँख में चली जाती है तो उसे साफ पानी से धोना चाहिए। Never wear spectacles of others. और किसी अदर का चश्मा नहीं पहनना चाहिए। Do not watch TV और study continuously for a long time. लंबे समय तक लगातार टीवी नहीं देखनी चाहिए और ना ही पढ़ना चाहिए। Take a proper diet including green vegetables and milk in it. और अपने आहार में एक प्रॉपर मतलब अच्छा आहार लेना चाहिए जिसमें हरी सब्जियां हो और दूध हो। Ears do not use any hard object like safety pin and matchstick to clean the ear wax. Instead use ear buds. Earbuds के अलावा कोई भी कठोर चीज़ जैसे कि सेफ्टी पिन है या माचिस की तीली है, उसको कान को साफ करने के लिए यूज़ नहीं करना चाहिए। नेवर हियर लाउड म्यूज़िक, कभी भी तेज़ म्यूज़िक नहीं सुनना चाहिए। Wash ears while taking bath. Take care that what water may not enter the ears while bathing. जब आप नहा रहे होते हो तो अपने कानों को धोना चाहिए और यह ध्यान रखना चाहिए, जब आप नहा रहे होते हो तो आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि पानी कान के अंदर ना जाए। Nose, sneeze nose to push all dirt out while washing face और टेकिंग बाथ। नहाते समय या मुंह धोते समय नाक को, नोज को अपनी को स्नीज करना चाहिए और जो डर्ट होती है उसे बाहर निकाल देना चाहिए। Do not put fingers in your in the nostrils, और अपने नॉस्ट्रिल्स के अंदर फिंगर नहीं डालनी चाहिए। Use clean hanky if suffering from cold. अगर आपको कोल्ड हो जाता है तो आप साफ रुमाल का प्रयोग करें। Tongue, tongue should be regularly cleaned while brushing the teeth. जब आप दांतों को ब्रश कर रहे होते हो तो आपको जीभ को भी, टंग को भी साफ करना चाहिए। Rinsing the of mouth should be done after every meal to keep the tongue clean. प्रत्येक मतलब हर मील के बाद आपको अपना मुंह धोना चाहिए और अपनी जीभ को भी साफ करना चाहिए। Drinking and eating very hot things should be avoided as they burn the tongue and damage our tastes, taste buds. ज़्यादा गर्म खाना या पीना हमारे हमें अवॉइड करना चाहिए क्योंकि ये हमारी जीभ की जीभ को जला देते हैं और हमारी जो टेस्ट बड्स होती हैं उनको ये डैमेज कर देते हैं। Skin, clean it properly while taking bath. जब आप नहा रहे होते हो तो इसे अच्छे से साफ करना चाहिए। Protect it from severe sun rays, और बहुत तेज़ सूर्य की किरणों से इन्हें बचाना चाहिए स्किन को। Wear clean and iron cloth और आयरन किए हुए और धुले हुए कपड़े पहनने चाहिए। ये चैप्टर आपका एंड होता है, इसको आपको अच्छे से रीड करना है और अच्छे से समझना है। इसकी पीडीएफ आपको सेंड कर दी जाएगी, उसमें से आपको एक्सरसाइज वर्क को अपनी नोटबुक में नोट करना है और उसे लर्न करना है।